जहीं दोस्तों, फोकुस अस्टड़ी वी तभी पर आपका बहुत बहुत चौगत है तो आज हम लोग देखने वाले हैं टेस्ट नमबर 17 और इसमें काफी खतरा क्योंकि कोशन का लेबल को अप कर दिया गया है ठीक है एक बंदा का कमेंट आया था ठीक है उसने बहुत तरीका से लिखा है ठीक है कमेंट आपको हम पढ़के नहीं बताएंगे वैसे आप किसी के बारे में कमेंट आपको नहीं करना चाहिए ठीक है कमेंट करने से पहले सोचिए खुद को आईना में देखिए कि आप जिसके बारे में कमेंट कर रहे हैं वो चीज है क्या किसी के भी बारे में कमेंट करने से पहले सोचिए कि आप जिसको बोल रहे हैं क्या वो वाकई में उस लाइक है अगर है तो आप बोल देजे, कोई दिकर नहीं है, लेकिन नहीं है तो थोड़ा सा यार सालिंता रखो, ठीक है, तो टेस्ट नमबर 17 एकदम खतरनाक वाला है, आपको आज पूरा का पूरा प्राक्टिस देखना चाहिए, और हर एक सवाल को देखने के बाद वीडियो को जाता है, आप इसको वहां से डाउनलोड कर लिजे, नहीं तो आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, तो सबसे पहले एप पे आपको मिल जाता है Math at the rate 299, complete arithmetic plus advanced, जाब बरदस्ट लेवल है, जारकन का सारा का सारा एक्जाम कबड जाएगा इससे, ठीक है, अ जैसे 299 का कोर्स परचेश करते हैं, आपको साथ ही साथ मिल जाता है Math का test series बिलकुल free में, और इस test series का खास्यत क्या है, कि आपको इसके साथ video solution भी दिया जाता है, सबसे best part है, और अगर आप सिर्फ test खरीदना चाहते हैं Math के लिए, तो आप अलग से इसको 75 रुपिया में कर सकते हैं, अब इस एक जर का कोर्स, अब इस एक सरने इदम जवर्दस तरीका से science का कोर्स लिखे आया है, आपके बीच 499 only, 499 में, complete science का package है, bilingual content, जवर्दस्त का content आप जाके एक बार इसको देख सकते हैं, ठीक है, साथ ही साथ reasoning 199 का है, आप इसको भी जाके देख सकते है, सारा का सारा कोर्स आपके जारकन के exam के लिए है, जारकन से चिवाले के लिए है, जारकन दरोगा के लिए है, जारकन में जो भी exam होगा सब के लिए, एकदम content based है, आप जाके देख सकते है, inquiry कर सकते है, सारा का सारा number आपको description में दिया हुआ है, चाहे हो science का हो, चाहे हो reasoning का ह तो जो लोग math का course लेंगे 299 का उनको ये test series साथ में मिल जाता है बाकी बात अभी से एक sir इनका एक package बनाने वाले हैं वो कब बनाते हैं वो आप उनसे एक बार inquiry कर लीजिएगा ठीक है बहुत जल्दी साइद वो एक package लेके आने वाले हैं तो आप वो चीज़ देख लीजिएगा इनका जो science का है न course 499 का ये research level का है upper level का content है तो आप सब का सब देख लीजिएगा और सबसे जरूरी बात है ये जो telegram group है ना भाई telegram group जो जारकंड special group है आप इसको join कर लीजिएगा लिंक description में दिया हुआ है ठीक है तो कोई भी आप course purchase करने से पहले एक बार inquiry कर सकते है inquiry का number आपके पास है description में link है चाहाए तो आप telegram पे भी पुछ सकते है whatsapp पे भी पुछ सकते है और phone करके भी personally पुछ सकते है कि sir फलनवा course ले रहे हैं खरीदे क्या ठीक है तो आज टेस्ट नंबर 17 है एक दम जबरदस्त वाला है एक एक सवाल को काईदे से लगाना है और बढ़ियां से लगाना है ठीक है जैसे तैसे नहीं माल लीजिए कि सारा का सारा सवाल आपके एकजाम में आये हुआ है आप बैठे हैं और मैट्स का 20 सवाल आपके सामने है अब 20 के 20 सवाल को कैसे निप्टाएंगे with best approach टाइम के साथ और गलती तो करना ही नहीं है क्योंकि सवाल है एक कोशन पे तीन नंबर का ठीक है देखे सवाल पढ़िये वीडियो को पाउज मार के बनाईए उसके बाद व लेगा ठीक है और कमेंट आप कर सकते हैं लेकिन काईदेवाला ठीक है एक लड़क का कमेंट किया था है मस्टरवा, यह है मतलब क्या क्या मस्टरवा कोन ने मस्टरवा पापा को कैसे बुलते है हे बपप, बपवा, नहीं न भाई, वो बाबुजी है, हम आपको ग्यान दे रहे हैं, ठीक है, तो ये बात अपने अंदर थोड़ा से लाईए, संस्कार लाईए थोड़ा, ठीक है, देखिए, केता है कि पाइप A और B एक साथ टंकी को 30 और 45 घंटा में भर सकता है, ठीक है, स समझ गए, जब टंकी पूरी भर जाती है, तो अकेले C को 8 घंटे के लिए खोला जाता है, ठीक है, और फिर बंद कर दिया जाता है, ठीक है, फिर एक ही समय पर A और B को एक साथ खोला जाता है, ठीक है, अब पाइप A और B एक साथ टंकी को पूरी तरह भरने में कितना समय लेंगे देखे जब टंकी पूरा भर जाता है उसके बाद पाइप सी जो की खाली करने वाला पाइप है आठ घंटा के लिए खोला जाता है फिर बंद कर दियाता है अब आठ घंटा के बाद क्या है कि A और B को फिर से खोला जाता है एक साथ तो एक बात आप समझे ध्यान से क 8 गंटा में जितना pipe C पानी खाली किया होगा उतना ही पानी भरेगा तो Tunky भर जाएगा जितना पानी खाली किया होगा pipe C 8 गंटा में उतना ही पानी भरना होगा A और B को तो Tunky पूरा तरीका से भर जाएगा एक्डम Simple Calculation है तो सबसे पहले देखते हैं अपना सर्माईएगा मत LCM निकालने में फास्ट रहिएगा A 30, B 45 और C 20 घंटा में खाली करता है तो ये 20 घंटा में खाली करता है C को घेर देते हैं ये खाली करने वाला पाइप है लाल सेटिंग दिये ठीक है तो जे 30, 45, 20 का LCM केतना हटाक से बोलिए 180 तीच छके 180, 6 बार में 45 चके 180, 4 बार में 29 एकथ ठीक है 9 बार में अब टंकी में पामी कितना आता है 180 यूनिट ठीक है अब टंकी पूरा भरा हुआ है सी को खोलते हैं 8 घंटा के लिए अगर सी हरेक गंटा 9 यूनिट पानी निकाल सकता है तो 8 खंटा में 8 नवा बहतर यूनि यूनिट को भरना है क्योंकि एक साथ खोल दिये तो पुछा है कि टंगी में तरीका से में लेगा वही हमारा उत्तर होगा तो A और B हर घंटा कितना यूनिट भरता है देखिए तो 6 और 4 10 यूनिट भरता है हर घंटा अगर हर घंटा 10 यूनिट भरता है तो 72 भागा 10 7.2 आवर्स 7.2 आवर्स में टंकी को भर देगा 72 यूनिट भरता है और A और B मिलके हर घंटा 10 यूनिट भरता है तो 72 यूनिट भरता है तो 72 यूनिट भरने में 72 बटा 10 गंटा लगेगा और 72 बटा 10 मतलब 7.2 आवर्स आपको क्या उत्तर हो जाएगा इस सवाल को देखिए पहले वीडियो को पाउज मारिएगा solve करिएगा होगा तो ठीक नहीं तो देखिएगा उसके बाद वीडियो को थोड़ा सेहर मार देना सपोर्ट के लिए ठीक है देखो कहता है कि यदि किसी गोले की तिर्जिया 4 सिंटीमीटर बढ़ाया जाता है ध्यान देना अगर किसी गोले का तिर्जिया 4 सिंटीमीटर बढ़ा दे मतलब किसी गोले का तिर्जिया अगर R है और हम इसको बढ़ा के R पलस 4 सिंटीमीटर कर दे तब उसके प्रिष्ट चितरफल में 464 पाइस सिंटीमेटर का व्रेधी हो जाती है मतलब जो ओरिजनल गोला था जिसका रिडियस आर है इसका टोटल सर्फेस एरिया से इसका टोटल सर्फेस एरिया 464 सिंटीमेटर जादे है मतलब यूं कहें तो नया वाला गोला के टोटल सर्फेस एरिया में पुराना वाला गोला के टोटल सर्फेस एरिया को घटाएंगे तो 464 पाइस सिंटीमेटर स्कॉयर होगा अगर आप ऐसे समझे सोलुसन के लिए मतलब दोनों गोला के टोटल सर्फ इस एरिया का डिफरेंस 464 पाई सिंटीमिटर स्कॉाइर दिया है और जैसे ही डिफरेंस का सोलूशन लगाएंगे रेडियस निकल जाएगा और रेडियस से हम फिर भल्लूम निकाल लेंगे यही सवाल है आपका ठीक है तो नया वाला गोला के टोटल सर्फिस इरिया में पुराना वाला गोला के टोटल सर्फिस इरिया को घटाएंगे तो 464 पाई मिलेगा तो भाई दोनों गोला का टोटल सर्फिस इरिया का फोर्मुला क्या होता है 4 पाई आर स्कॉाइर तो भै 4 pi r square दोनों में रहेगा 4 pi r square और 4 pi into r plus 4 का square दोनों में 4 pi common है तो 4 pi को common निकाल के लिखेंगे और ध्यान दिजेगा नया वाला जो बड़ा वाला गोला है जिसका radius जादा उसका surface एरिया जादा तो बड़ा वाला गोला के मतलब नया वाला गोला के टूटल सर्पेस एरिया में जो ओरिजनल गोला है r जिसका radius r है उसको घाटाएंगे ठीक है तो भैया दोनों में common क्या है 4 pi तो हम लिखे दें 4 pi common ले लिए अंदर क्या बचा r plus 4 का square minus r square बराबर कितना 464 pi ठीक है इसको थोड़ा इधर हम अलग कर देते हैं लाल रंग से ठीक है यह हमारा option है अलग हो गया ठीक है थोड़ा जगा कम है अब ज़्यान से दिखिएगा ए भाई भाई पाई से pi कट जाएगा मेरे दोस्त बिल्कूल 4 से भागा देंगे तो 4 अकम 4, 4 अकम 4, 4, 24 एक सो सुल्ला बार में उड़ गया इधर क्या बच्या आर पलस 4 का स्क्वाईर मतलब ए पलस B का होल स्क्वाईर मतलब यह हो गया आर अस्क्वाईर पलस A स्क्वाईर B स्क्वाईर सुल्ला पलस 2 A B मतलब 4 दूना 8R मैनस R अस्क्वार बराबर 116 12-R R अस्क्वार cancel हो गया 16 plus 8 R में 8 common लेंगे ना मेरे भाई तो R plus 2 बचेगा बराबर 116 होगा बट्टा में 8 जाएगा R plus 2 का value तो यह 4 दूना 8 और 4 नमच 36 यह 29 बट्टा 2 हो जाएगा R plus 2 का value 2 उधर लेके जाएगे R बराबर 29 बट्टा 2 में 2 घटा देंगे 29 बट्टा 2 मतलब कितना 14.5 और 14.5 में 2 घटा एगे कितना 12.5 मतलब क्या 25 बट्टा 2 लगाग देशी तरीका तो 25 बट्टा 2 सेंटीमेटर किसका जो हमारा original गोला है उसका radius आया अब मूल गोला का वही original गोला का volume पुछा है volume क्या होता है 4 by 3 pi r q 4 by 3 pi r q जगा कम है मिटाते हैं मेरे दोस्त इतना calculation आपको करना ही होगा कोई option आपके पास नहीं है सवाल में Calculative सवाल है ठीक है अब volume पुछा है volume क्या होता है 4 by 3 pi r q pi pi को pi रहने दिया है pi को touch नहीं करेंगे 4 by 3 pi r q r 25 बटा 2 मतलब 25 बटा 2 का q और 25 का q कितना होता है 15,625 बटा 2 का q कितना 8 4 दूना 8 3 दूना 6 मतलब 15,625 pi बटा 6 15,625 pi बटा 6 ये देखी 15,625 pi बटा 6 इस सवाल का आंसर हो गया ठीक है भाई भाई जी आसान नहीं है सवाल calculation आसान नहीं होता है अगर आप जबर दस पकड़ रहेगा तब आप ऐसे तोड़ पाईएगा नहीं तो step by step करने में वक्त लग जाए देखिए सवाल को पढ़िए वीडियो को pause मारिए खुद से बनाईए बनता है तो ठीक है देन वीडियो देखिए ठीक है और एक बार सेर मार देना तेको कहता है कि यदि A ने X% वार्षिक दर पर P रूपिया और B ने Y% वार्षिक दर पर Q रूपिया और बोला कि क्यों बढ़ा है P से मतलब B जो है जादा पैसा लिया है और A जो है कम पैसा लिया ठीक है एक ही समय पर सदरन ब्यास पर उधार लिया तो कितने वर्स बाद उनके रिन की रासी बराबर हो जाएगे, मतलब कितना साल बाद इनका amount जो है equal हो जाएगा एक दूसरे के, amount equal हो जाएगा, मेरे भाई, amount equal हो जाएगा, मतलब A का amount बराबर B का amount दोनों equal हो जाएगा, और amount क्या होता है, amount होता है, principal plus interest का sum amount होता है, निसरद करते हैं और यह जो उधार लिया है ना वो सिम्पल इंट्रेस्ट पर लिया है इस अधरन ब्याज पर लिया है तो दोनों का अमांट को हम एक बार में बराबर कर सकते हैं चाहे तो ऑप्शन से भी हम लोग ठोक सकते हैं एक बार में लेकिन पहले समझ लिजिए उसके बाद एका बात करें तो एका अमांट कितना होगा तो जी ए मेरा उधार लिया है कितना पी रूपिया कितना उधार लिया है पी रूपिया यह क्या है प्रिंसपल है इसमें जोड़ देंगे सिंपल इंट्रेस्ट तो सिंपल इंट्रेस्ट क्या होता है प्रिंसपल इंट्रेस्ट तो माल लेते हैं कि T time के बाद, या आप कुछ भी माल लीजिएगा, A, B, C, D, E, F, G, H, कुछ भी, आप समय को कुछ भी माल लीजिएगा, तो हम माल लेते हैं कि T time के बाद, दोनों का amount बराबर हो जाएगा, time को हम T माने, ठीक है, तो ये हमारा principle है, इसमें interest जोडेंगे, तो simple interest क्या होता है, principle into rate into time बटा 100, तो भाईया, principle हमारा P है, rate हमारा X है, और time को हम क्या माने है, T, और ये बट्टा में 100, ये बराबर हो जाएगा, B के amount के बराबर, B का principle कितना है, Q रूपिया, पलस इसमें इसका simple interest जोडेंगे, principle into rate into time, principle Q है, और rate of interest Y है, और time T है, बट्टा में ये ही सवाल में पूछा है, ये ही सवाल में दिया है, और T का value हमसे पूछा है, और सवाल में एक चीज दिया कि Q बढ़ा है P से, मतलब Q में P को घटाना है, तो भाईया, Q में P को घटाना है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं मेरे भाई, P, X, T upon 100, minus Q, Y, T upon 100, बराबर Q, minus P, और T यहां से common लेंगे, तो Q में P घटेगा, देखिए यहां P में Q है, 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 एक ही option ऐसा है, जिसमे Q में P को घटाना है, तो option number C हमारा answer हो गया है, लेकिन पूरा solutions मझे लिजए, अब यहां से हम जैसे हैं, T common लेंगे न भाई, T common तो अंदर भचेगा P X माइनस Q Y और अपोन 100 बरावर क्या भचेगा Q माइनस P, तो हमें T का भेलू चाहिए न, तो यह हो जाएगा 100 इंटू Q माइनस P, बटा P X माइनस Q Y, यह वही चीज है, जो हमसे पूछा गया है, तो क्या इस calculation असान था, नहीं, पूरा concept, एकदम आवला तरीका से मालूम रहेगा न, तब ही बनेगा सवाल, नहीं तो नहीं बनेगा, इतना calculation करना ही नहीं है, यह चीज आपको मालूम है, सवाल में यह अचार डालने के लिए नहीं दिया है, कि Q माइनस P, क्योंकि यहाँ पे जैसे आप आएंगे, तो आपको पता नहीं है कि किसको किस में घटा है, बाई बड़ा में से छोटा को घटाते हैं, इसी लिए बताया है कि Q बड़ा है P से, प्रिंस्पल Q बड़ा है, प्रिंस्पल P से, तो हमें Q में P को घटाना है, मतलब जो equation बनेगा, वो Q माइनस P बनेगा, option में P माइनस Q, P माइनस Q तीनों में है, Q-P, तो answer ठोक देंगे, जैसे यहीं देखके दुरंदर लोग answer को ठोक देगा, ठीक है, हाँ, अगर चारों option में Q-P दिया है, तब आपको solution करना होगा, ठीक है, तो इसलिए हम तो आपको बताएं, लेकिन अगर एक ही option में है ना, तब आपको tension लेनी क्या हो सकता बिलकुल नह किया, B और C ने 4 और 6 महिने के बाद इस वेपार में सामिल हो गया, वर्स के अंत में लाव को 1-4-5 के अनुपात में बाटा गया, B और C के बीच निवेश की गई, पूंजी के बीच कितना अंतर है, भहिया, partnership का अच्छा सवाल है, समझेगा द्यान से, तो आपको यह चीज जितना समय के लिए रहा, आपका पूंजी जितना समय के लिए रहा, तो वहिया, A का पूंजी पूरा एक साल के लिए रहा, क्योंकि लाव को वर्स के अंत में बाटा गया है, B और C चार और 6 महिने बाद, B आया 4 महिने बाद, मतलब B का पूंजी 8 महिन रहा, C आया 6 महिने मतलब C का पूंजी 6 महीना रहा ठीक है और इनका अनुपात क्या है 1 is to 4 is to 5 तो जिस अनुपात में निवेश करता है उसी अनुपात में लाव को बाटा जाता है मतलब लाव का अनुपात बराबर निवेश का अनुपात तो लाव का अनुपात क्या है देखिए तो 1 is to 4 is to 5 ब इसका पूरा पैसा एक साल रहा है, अनुपाथ B. चार महिने बाद आया, मतलब आठ महिना के लिए, आठ महिना के लिए और माल लेते हैं कि B. X. Rupier लेके आया, तो इसका पुंजीर हो गया, 8X, अनुपाथ B. छे महिने बाद आया, तो एक साल में एक साल तक धन्दा चला, उ अनुपात, लाब का अनुपात, बरावर निवेश का अनुपात, पार्टनर्शिप का सीधा सा कंसेट है, ठीक है, अब हमें X और Y का भेलू चाहिए, तो भाईया कोई दो रेशियों को धर लो, ठीक है, अगर हम पहला और दूसरा को धर लेते हैं, तो इधर भी पहला और दूसरा को पकड़ना होगा, ठीक है 1 is to 4, equal to इतना is to 8X, ठीक है तो भाईया, इसको अगर हम तोड़ेंगे, तो क्या आएगा, देखिए तो 1 is to 4 कौन क्या लिखेंगे 1 बटा 4, बरावर 54,000 कुना 12, और बटा में क्या आजाएगा, 8X देखिए तो, 4 दूना 8, और 2 से काट देंगे 6 बार में, 54 गुना 6, X बरावर आजाएगा, 54 गुना 6, 50 चके, 300 और 6, 24, 324 324 पर लगा देंगे 3,0, यह आगया X का भेलू, मतला भी बी जो है, 3,24,000 रुपिया लेके धन्दा में घुसा था अब जी, Y चाहिए C चाहिए, क्योंकि पूछा है कि B और C के कैपिटल में कितना का डिफरेंस है तो हम B का हिस्सा तो निकाल लिए, 3,24,000 C का हिस्सा निकालना होगा, मतलब Y का भेलू तो भाई, आप ऐसा करो अब की बार, 1st और 3rd को धर लो पहला और तीसरा को 1 is to 5, equal to इतना, is to इतना तो 1 is to 5 को हम क्या लिखेंगे मेरे भाई एक बटा, 5 लिख देते हैं बराबर, ये हो जाएगा 54,000 गुना, 12 बटा, 6Y ठीक है, कटम को टाई कर दो 6 दूना, 12 और ये 5 इधर जाके गुना हो जाएगा, 5 दूना, 10 मतलब Y का भेलू हो जाएगा 54,000 पे 4,0 मतलब 5,4,000 मतलब Y किसका हिस्षा था? C का हिस्षा, X किसका हिस्षा था? B का हिस्षा, तोनों का अंतर पुछा है, घटा दो 5,4,000 में 3,24,000 को घटाना है उपर नीचे लिखके मत घटाना बहुत दिक्कत हो जाएगा, ठीक है आप ऐसा करो 5,0,000 में 3,0,000 घटाओ 2,0,000 बचा है, और 40,000 में 24,000 घटाओ, तो 40,000 में 24,000 गिया, तो 16,000 बचा, तो 2,06,000 दोनों के पुछी के बीच का अंतर है कौन सा अप्शन में है 1,08,000, 1,02, देखिए 2,06,000 अप्शन नमबर C, आपका क्या हो गया आंसर हो गया, एकदम सिंपल तरीका रखो, ठीक है और एक-एक सवाल को आप तोड़ते जाएगा बढ़िया से, कहता है सवाल, कहता है कि वहिया, एक ट्रेन स्टेशन A से स्टेशन B की ओर 50 किलो मीटर पर आवर की स्पीट से चलती है 50 किलो मीटर पर आवर की स्पीट से चलती है स्टेशन A से स्टेशन B की ओर आदे घंटे बाद एक हैनी ट्रेन स्टेशन B से स्टेशन A की और स्टेशन B से स्टेशन A की और 175 km per hour की चाल से निकलती है दोनों स्टेशन के बीच के दूरी 725 km है जिस अस्थान पे दोनों ट्रेन मिलती है उस अस्थान की स्टेशन A से कितनी दूरी है मतलब जिस स्थान पे दोनों ट्रेने मिलती है ना उस पॉइंट से स्टेशन एक कितना दूर है ये हमसे पुछा है तो सिंपल सा सवाल है जब दो ट्रेने एक दूसरे के बिपरीद दिशा में आती है तो बहिया दोनों को मिलाना है, मिलाने के लिए दोनों को समान समय में चलाना होगा, एक ही समय में चलाना होगा, एक ही समय में उधर से और एक ही समय में इधर से, दोनों को सेम टाइम में चलाना होगा, तब वो लोग कहां मिलेगी हम लोग असामी से निकाल सकते हैं, तो एक्टम असान है आप उसी तरीका को पकड़ के एक्जाम में सौल कर दिजेगा कम से कम समय लगेगा ठीक है ठीक है तो जी स्टेशन A से स्टेशन B के बीच का difference कितना है यह स्टेशन A है यह स्टेशन B है इतना आपको एक्जाम में लिखना नहीं है बस समझाने के लिए तो यह 725 किलो मीटर का डिफरेंस है तो एक ट्रेन चलती है A से B यह 50 किलो मीटर पर आवर के स्पीड से और B से A वाला के स्पीड है एक सो पचास किलो मीटर पर आवर है अब देखिए दोनों ट्रेन को एक ही टाइम में चलाना होगा जो ट्रेन स्पीड से B की ओर जाती है और जो ट्रेन स्पीड से A की ओर आती है दोनों को एक ही टाइम में चलाना होगा लेकिन यह ट्रेन जिसका स्पीड 50 किलो मीटर पर आवर है ये इससे आधा घंटा पहले खुली है तो एक बात बताईए कि ये ट्रेन जिसका वस्पीट 50 km पर आवर है आधा घंटा में कितना दूर जाएगी तो जी 25 km दूर जाएगी अब ये 25 km चल चुकी है जो ट्रेन स्टेशन A से खुली है वो 25 km चल चुकी है आधा घंटा में अब आधा घंटा बाद दोनों सेम टाइम पर एक दूसरे के तरफ दोडेंगे अब B से A की ओर भी ट्रेन आएगी और A से B की ओर भी ट्रेन आएगी और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस अब कितना रह जाएगा 700 km क्योंकि A जो है जो पहले वाली ट्रेन है वो 25 km चल चुकी है अब डिस्टेंस कितना है 7 km तो मिलने में लगा समय कुल दोरी बट्टा सापेचिक चाल तो टोटल डिस्टेंस कितना है 700 km और दोनों एक दूसरे के तरफ आ रही है तो इनका स्पीड को जोड़ देंगे तो जी डेल सो और पचास आपका हो गया 225 तो 225 इतना आवर का समय लगेगा इतना आवर का समय लगेगा तो भैया इसको कटम कुटाई कर देते हैं तो ये आ जाएगा साड़े साथ घंटा ना पच्चिस नावर दोसो पच्चिस पच्चिस चोके सो ये आ जाएगा साड़े साथ घंटा साड़े तीन घंटा साड़े तीन घंटा में दोनों ट्रेन एक दूसरे से मिलेंगी कहीं मिस्टेक नहीं ना है डाटा तो मिस्टेक नहीं न किये हैं डाटा मिस्टेक एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट ठीक है नहीं ठीक है ठीक है ठीक है अब साड़े साथ साड़े तीन घंटा में दोनों ट्रेन एक दूसरे से मिलेगी तो एक बात बताईए यह हम यह चीज निकाल लें कि इस रही है वो कितना दूरी तई की है तब भी हम इस पॉइंट से एक डिस्टेंस निकाल सकते हैं या हम यह चीज निकाल लें कि साड़े तीन घंटा में ट्रेन जो ए से बी की वर जा रही है वो कितना दूर गई है कहां से 25 किलोमेटर के बाद क्योंकि 25 किलोमेटर यह पहले चल ठीक है तो साड़े तीन घंटा में जो ट्रेन ए से बी की वर जा रही है वो कितना दूरी तई की होगी तो जी साड़े तीन घंटा में तई की गया दूरी बरावर चाल गुने समय तो समय साड़े तीन घंटा और चाल हमारा क्या है 50 किलोमेटर परावर दो से उड़ा दिज ये 25 बार में 25 सत्य 175 किलोमेटर की दूरी तई की है और 25 किलोमेटर पहले चल चुकी है इसका मतलब 200 किलोमेटर डिस्टेंस है A से जहां पे दोनों ट्रेन एक दूसरे से मिली है ठीक है तो A से 200 किलोमेटर दूर है अगर B से पुष्टाना तो 725 में 200 घटा देते B से वही दूरी 525 किलोमेटर हो जाता ठीक है तो पुछा है स्टेशन A से 200 किलोमेटर की दूरी पर दोनों ट्रेने एक दूसरे से मिली हैंगी गुननखंड निकालना है कहता है कि A स्क्वाइर प्लस 4B स्क्वाइर पिल्कुल अप ध्यान से देखिए कि यह है क्या कहीथ कुछ जरूर भोगा A square plus 4B square plus 4B minus 4AB minus 2A minus 8 चर आप ध्यान से दिखिए इस A square को plus 4B square को minus 4AB को अब ध्यान से देखिए तो A square plus 4B square minus 4AB क्या ये चीज आपको A minus 2B का whole square नहीं दिखता है A square plus 4B minus 4AB बराबर A minus 2B का whole square दिखता है तो सर दिखता है ठीक है मतलब एक दू तीन ये कुछ और नहीं था ये था आपका A minus 2B का whole square था ठीक है भाई ये चीज समझ गए अब क्या बचा 4B plus 4B minus 2A और minus 8 तो 8 तो हमारा बाहर ही रहेगा अगर हम इसको ध्यान से देखे तो हम इसको लिखेंगे minus का minus का इसको हम लिखेंगे minus का 2A और plus का 4B और minus का 8 बराबर का चिन देखेंगे समझेगा ध्यान से यहां से हम 2 common ले सकते हैं यहां से 2 common ले सकते हैं 2A plus 4B से 2 common लेंगे तो अंदर बचेगा A minus 2B मतलब इसको हम क्या लिख सकते हैं 2 common लेगे तो a-2b बचेगा अब ये आपका equation बचा इसको हम ऐसे लिख सकते हैं a-2b का whole square minus 2 into a-2b minus 8 इनको तोड़ियेगा फिर यही चीज आपको मिलेगा अब आपको इनका गुननखंद निकालना है तो आप ऐसे निकालिए तो जो term आपको बराबर दिख रहा है a-2b a-2b मान लेते हैं यह हमारा x है तो यह क्या हो जाएगा x square minus 2x minus 8 यह मेरा हो जाएगा अब तरह इसको आप factorize कर दीजिए यह आपका quadratic equation यह भी है लेकिन यह आपको अच्छा से समझ में आ रहा होगा x square minus 2x minus 8 तो इसको आप द्युगात समिक्रण को तोड़ना जानते हैं तोड़ दीजिए इसको हम क्या लिख सकते हैं 4 दूना 8 x square minus 4x plus का 2x minus का 8 बराबर में कर दीजिए 0 को इलिकत नहीं यहाँ से x common लेंगे x minus 2 होगा ठीक है अच्छा x minus 2x होगा यहाँ से x common लेंगे तो x minus 2 होगा और यहाँ से plus 2 common लेंगे तो यहाँ भी x minus 4 mistake कैसे होगी भाई 4 दूना 8 और minus 4 में plus दूगिया तो minus 2 बचा ठीक है तो यहाँ से common लेंगे तो x अच्छा यहाँ पर x-4 बचेगा ना sorry x-4 और यहाँ भी x-4 बराबर 0 अब इन दोनों से कोमल लेंगे तो x-4 into x-2 बचेगा और यहीं इसका factorization होगा लेकिन यह नहीं होगा x के जगाँ पर क्या रखना होगा a-2b x के जगाँ पर क्या रखेंगे a-2b असान नहीं है देख लो भाई तो मतलब इसको हम क्या लिखेंगे x के जगाँ पर क्या रखेंगे a-2b मतलब यह हो जाएगा ध्यान से देखो a-2b-4 into x-2 x के जगाँ पर a-2b मतलब a-2b-2 यह इसका factorization होगा कौन सा option में है a-2b-4 a-2b-4 इसमें है और a-2b-2 पहला number हमारा answer होगा हालवा नहीं है factorization अगर तरीका से देदेगा गुननखन तो पसीना छूट जाएगा एक जामनेशन होल में कि कैसे इसको समझे तो मेरे हिसाब से बेस तरीका से इस तरीका से हम आपको समझा सकते थे ठीक है क्योंकि अगर हम इसको factorize करते तो साइद आपको समझ में नहीं आता इसलिए जो term हमारा बराबर था ना हम उसको x माल लिए तो x square minus 2 x minus 8 आ गिया ये हमारा एक द्विघात semi-cratic equation आ गिया अब हम इसका गुननखंड निकाल लिए तो क्या आया x minus 4 into x plus 2 x के जगा पर हम इसका original value रख दिए a minus 2b तो आग ये a minus 2b minus 4 into a minus 2b plus 2 और पहला number answer आपका मैच करें सवाल को देखिए अच्छा अच्छा सवाल नहीं आपके लिए समझे का दियान से केता है कि a b c d e f 12 cm भुजा वाला एक समसट भुज है regular hexagon है समसट भुज regular hexagon मतलब ऐसा बंद फिगर जिसका 6 भुजा है और 6 भुजा आपस में बराबर है ठीक है तो तिरभुज e c d का छेतरफल cm2 में क्या होगा तो e c d का छेतरफल हम तभी निकाल पाएंगे पहले हमें regular hexagon बनाना होगा नाम देना होगा उसके बाद हम देखेंगे कि e c d कहां बनता है उसके बाद हम छेतरफल निकाल पाएंगे ऐसे हम नहीं निकाल पाएंगे निकाल सकते हैं ऐसे ठीक है इट साइड इकवल ना बने तो माफ करिए ठीक हाथ से थोड़ा सा दिकत होगा तो जी ये ऐसे एसे आपका एक भुजा लिखनर बाबा ये आपका एक भुजा होगिया इतना बढ़ा नी के का देया डूसरा हुजा लिखो ने ठीक है ऐसे हुआ डूसना अजalten बहुत बड़ा नहीं हो गया यह ज़्यादा जुग्या ना अब क्यों ज़्यादा जुग्या यह अब यह वला जुग्या ठीक है उसके बाद ऐसे बनाईे और ऐसे बनाईे और ऐसे बनाई ठीक है तो यह 6 regular hexagon है एक, दो, तीन, चार, पांक, छे और छे वो सैट क्या है बराबर है तो इसका नाम क्या है ABCD नाम देना सुरू करिए ABCDEF ठीक है और triangle ECD ECD इसका एरिया पुछा है triangle ECD का एरिया पुछा है ठीक है कैसे निकालेंगे समझेगा अगर हम इसके हर एक diagonal को मिला दें मतलब यहां से यहां मिला दें समझेगे बहुत बेजोड concept हम आपको बता रहे हैं यहां से यहां मिला दें हर एक diagonal को हम मिला देते हैं ट्रेंगल यह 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 आपको न ट्रेंगल दिखेगा और सारा का सारा ट्रेंगल क्या होता है आपस में बराबर होता है आपस में बराबर होता है तो ऐसा ऐसा है न आपको कितना ट्रेंगल दिखेगा इतना भी ट्रेंगल दिखेगा आपस में सबको सब ट्रेंगल क्या होगा बराबर होगा ठीक है अब आप एक चीज और समझे एक चीज और समझे जब हम हर एक डायगोनल को मिलाएंगे तो आपको 6 ट्रेंगल बनेगा हर एक डायगोनल को मिलाने से देखिए एक ऐसे एक ऐसे एक triangle ये बना जो हम से पूछा है similarly देखिए ऐसे ऐसे और ऐसे एक triangle ये बना एक triangle आपको ये दिखेगा ऐसे ऐसे ठीक है 6 triangle आपको इसमें दिखेगा और 6 triangle का area क्या है आपस में बराबर है ठीक है इसका मतलब ये है जो आपका triangle EDC है उसका area पूरा hexagon का area का 1 by 6 होगा ये चीज़ आप समझ गए पूरा hexagon का area का 1 by 6 होगा तो hexagon का area कितना hexagon का area कितना तो hexagon का area का formula क्या होता है regular hexagon का area का formula होता है root 3 by 4 a square into 6 equilateral triangle के area वाला formula में 6 का multiply कर देते है क्यों करते हैं आपको पता है नहीं जानते हैं तो एक बार comment में लिकिए कि सर्क क्यों करते हैं ठीक है तो इसका area क्या हो गया area हो गया root 3 by 4 into भुजा का square 12 गुना 12 गुना 6 ठीक है ये हो गया ठीक है अब इसको हम 6 से भागा देंगे 6 से भागा देंगे 6 से भागा देंगे तो इसको 6 से भागा देंगे तो बट्टा में एक चे और आ जाएगा और ये जो मेरा area निकल के आएगा ना ये e c d तिर्भुज का area बनेगा ये इस तिर्भुज का area बनेगा कट्टम कुटाई कर देजे 6 से 6 गया 4 ती आई 12 ती आई 36 root 3 cm square ये जो छोटा वाला तिर्भुज पूछा है उसका आंसर हो जाएगा सीधा उसका आंसर हो जाएगा सीधा ठीक है और ये जो आपको छोटा छोटा तिर्भुज दिख रहा है ये सब आपस में क्या होता है बराबर होता है एक दू तीन चार पांच छे साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा जो छोटू-छोटू ट्रेंगल दिख रहा है न, सब का area आपस में क्या होता है, बराबर, आप ऐसे भी इसको निकाल सकते हैं, ठीक है, एक unit, एक unit, एक, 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 सब का, ऐसे छोटा-छोटा बारा ट्रेंगल बनता है, इसके अं बात भी आपको समझदारी से समझ जाना है, इस सवाल को देगे, बहुत अच्छा सवाल है, पहले विडियो को पाउज मारिएगा, उसके बाद बनाएगा, कहता है कि PQRS 16 cm भुजा वाला एक वर्ग है, ठीक है जी, दिए गए वर्ग से काटने, काटे जा सकने वाले बड़ से बड़े सम अस्ट भुज, लार्जेस्ट रेगुलर अक्टागन, सम अस्ट भुज, आठ भुजाओं वाला ऐसा बंद फिगर जिसका सारा का सारा भुजा बराबर हो, सम अस्ट भुज, लार्जेस्ट रेगुलर अक्टागन की भुजा कमान सेंटीमीटर में क्या होगा, पड़ा ही simple सवाल है, अगर काटना सीख गए, तो बाटना सीख जाएगा, पहले काटना सीखिए, काटते कैसे हैं, यही important है, तो आपको सिखाते हैं, सीखिए गध्यान से, तो एक square बनाते हैं, जिसका each side 16 cm है, 16 cm है, हर एक side 16 cm है, और इस square का नाम है PQRS, नाम से कोई सारोकार नहीं है, कोई दिकत नहीं है, अब इसी square से हमको एक 8 भुजा वाला figure काटना है, तो काटेंगे कैसे, देखे, 4 भुजा है, चार भुजा आपको दिख रहा है, अगर हम परते corner पर diagonally cut लगा दे, विकर नता cut लगा दे, अगर हम हरे कोना पर कितना degree का angle बनेगा, 90 degree का, अगर हम हरे कोना पर ऐसे, ऐसे, ऐसे और ऐसे cut लगा देंगे, तो 8 भुजा नहीं बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा 8 भुजा, ठीक है, देखे, तो हरे क, हरे क, हरे क कर नर पर equally काटेंगे, कैसे, देखे, काटेंगे ऐसा, काटेंगे ऐसा, कि, हरे क diagonal का length बराबर होगा, तो तो हम यहां से यहां कट लगाए ऐसे ठीक है ऐसे कट लगाए यहां से यहां कट लगाए ऐसे और यहां से यहां कट लगाए ऐसे और फिर यहां से यहां कट लगाए ऐसे हम क्या बोले यह जो चार डैगोनल बना ना देखिए यह हमारा क्या यहां पर हमारा 90 डिगरी का एंग तो ये भी हमारा कर्ण है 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 और चारो कर्ण हमारा क्या होगा बराबर अब ध्यान से देखिए आपको रेगुलर ओक्टागन का आठ भुजा हम आपको गिनाते हैं अब कोना को छोड़ दी concepts राथ तो यह हमारा क्या बन गिया सम अस्ट भूज़् और आठों हुजा क्या है बराबर आठों बराबर है उतलों हरे बूजा कितना है देखिए माल दिजी अगर यह भी मैरा एक होगा और यह भी मैरा कि यूझनिट सुगाह मेरा डियागोनल कितना होगा यह भी मेरा रूट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ऐसे, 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 क्या है regular octagon है, और उसका हर एक side root 2 unit है कि नहीं, बोलेंगे sir, है, अब अगर हर एक side root 2 unit है, तो ये भी 1 है, तो भाई मेरा यहां भी 1 होगा, यहां भी, यहां भी 1 होगा, ठीक है, तो भाई मेरे PQRS जो हमारा square है, उसका each side कितना है, 16 cm, ले root 2 plus 1, मतलब 2 plus root 2 unit का value सवाल में दिया है, 16 cm, तो हमें regular octagon का each side निकालना है, तो each side कितना unit है, sir, root 2 unit है, अगर एक unit का value, अगर 2 plus root 2 unit का value 16 cm है, तो root 2 unit का value कितना होगा, देखिए, समझधार बनिए, अगर 2 plus root 2 से हम root 2 को common निकाल लेंगे ना, तो अंदर बचेगा root 2 plus 1, और इसका value कितना है, 16 cm, तो sir, सिर्फ root 2 का value कितना होगा, तो कहेंगे sir, 16 बटा root 2 plus 1, और इसको rationalize कर देंगे, उपर निचे root 2 minus 1 से, तो हो जाएगा 16 into root 2 minus 1 cm root 2 का value, और यही हमारा उत्तर होगिया regular octagon का each side, 16 into root 2 minus 1, असान सवाल नहीं था, सवाल असान नहीं था, लेकिन अगर आप समस्दारी से खेलेंगे, अगर आप concept जानते हैं, तो असानी से तोड़ सकते हैं, हर एक सवाल को यह मेरा वाज, सवाल को देखिए, algebra का बहुत छोटा सा सवाल है, लेकिन अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे, तो यह आपको परिशान कर सकता है, इस type का सवाल, कहता है कि यदि x by 2 plus 2 by y बराबर 1 और y by 2 plus 2 by z बराबर 1 है तो, z by 2 plus 2 by x का मान क्या होगा, इसका value हम से पूछा है, ठीक है, तो देखें, आपको तीन variable इसमें दिखेगा, x, y और z, तीन variable के लिए तीन equation देता, तो हम सब का अलग-अलग value निकाल सकते थे, लेकिन तीन variable के लिए दो equation दिवन है, ये एक, ये equation, दूसरा ये equation, इसका मतलब है, एक equation हमें और चाहिए होगा, नहीं दिया है, कोई दिकत नहीं, बहुत छोटा-छोटा equation दिया है, मतलब हम value पूट कर सकते हैं, आसानी से, अगर आप इस equation को ध्यान से देखें, कि x by 2 plus 2 by y बराबर 1 करना है, तो हम x और y का क्या value पूट कर दें, कि ये दोनों तरफ 1, 1 बराबर हो जाए, तो भाई ध्यान से देखो, 2 by y है और x by 2 है, और इन दोनों को solve करके 1 लाया है, तो एक ही condition possible है, कि हम x का value minus 2 रखें और y का value 1 रखें, तो हम x का value जैसे minus 2 रखेंगे, तो minus 2 by 2 कितना minus का 1 और minus का 1 और plus का 2 कितना 1 दे देगा, मतलब x by minus, x equal to minus 2 रखना होगा, और y equal to 1 रखना होगा, ये कहां से आया, तो ये equation देखने के बाद ये चीज समझ में आया, ठीक है, अब x और y का value यहां पर आप रखे, satisfy कर जाएगा, ये चीज ऐसा ही नहीं कि सर आपको मालूम का, आप तो रख दिये, नहीं, कपार मालूम नहीं था, practice से आएगा, आप एक चीज सोचिए, special condition है, नहीं है, x, y, z, 3 variable के लिए 2 equation दिया है, हम value सोच सकते हैं, बहुत छोटा-छोटा है, ऐस 1 होगा, और y का value एक रखते हैं, तो 2 होगा, 1 और 2, 3 हो जाएगा, लेकिन हमको 1 लाना है, तैसे ही समझी में आ गया ना, कि यहां 2 नहीं, minus 2 रखेंगे, तब यहां से आएगा minus 2, और यहां से plus 2, minus 2, plus 2, बराबर 1, समझ में आ, ठीक है, अब यहां पर z का value चाहिए, तो y का value तो हम find कर लिए हैं, न, 1, तो 1 by 2, plus 2 by z, तो z बराबर कितना, 2 दूना 4 हो जाएगा, सिधा, z बराबर कितना हो जाएगा, सर, तो z बराबर 4 हो जाएगा, अब हम से पुछा है, z by 2, मतलब 4 बटा 2, तो 4 बटा 2 कितना, 2, plus 2 बटा x, 2 बटा x, तो 2 बटा x, x का value कितना, minus का 2, तो 2 बटा, minus का 2, मतलब यहाँ पे minus, plus क्या हो जाएगा, minus, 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 तो भईया, 2 बटा 2, मतलब 1 और 2 में 1 गिया, तो 1 हमारा इस सवाल का क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, सीधा, ठीक, वीडियो को pause मारिएगा, सवाल पढ़ने के बाद, बनाईएगा, फिर solution देखिएग ठीक है, और थोड़ा सेर मारते जाना भाई, ठीक है, थोड़ा सा support चाहिए आपका, कहता है कि एक परिक्षा में उतिर्न होने के लिए पुर्णांग का 50% अंक लाना आविसक है, अगर आप लोग जार्खन सचिवाले के परिक्षा में 50% अगर लाते हैं, तो कोई फाइदा आपको टार्गेट करना है 80-90% मार्क्स लाने का, ठीक है, एक परिक्षा में उतिर्न होने के लिए पुर्णांग का 50% लाना आविसक है, जितना भी टोटल मार्क्स होगा, उसका 50% लाएगा, तो आधी पास हो जाएगा, परिक्षा में 2% पत्र हैं, दो पेपर हैं, एक चा पत्र ने 200 पुर्णांक वाले पहले परस्ट पत्र में 40% लाया, दो सो में से 40% लाया, परिक्षा में उतिर्न होने के लिए 1.500 पुर्णांक वाले दूसरे परस्ट पत्र में निउनतम कितने परतिशत लाना आविसक है, तो सबसे पहले ये निकालने की टोटल मार्क्स कितन है तो जे टोटल मार्क्स है 200 यहां और 1.5 यहां साठहे 300 साठहे 300 में से 50% लाना है 50% लाना है तो साठहे 300 का 50% मतलब क्या आधा तो साठहे 300 का 50 कितना 175 मार्क्स लाना ही होगा उसको तब जाके वह परिक्षा में पास होगा, वो लाया कितना है, 200 में से 200 का 40% लाया है, तो 200 का 40% कितना, 200 का 40% 402, 80 नमबर, मतलब वो 175 में से 80 नमबर लेके आया है, कितना नमबर उसको और लाना होगा, तो 20 नमबर इधर और 75 नमबर, 95 नमबर उसको और लाना है, 95 नमबर लाना है कितना में 1.500 में तो बस आपको इतना बता देना है कि 95 डिड़सों का कितना परतिसत है तो 15, 96 मतलब 60% से उपर और 5 नमबर तो 5 नमबर कितना होगा भाई नहीं समझे ऐसे देखिए तो आप इसको ऐसे निकाल लिजे कि 95 डिड़सों का कितना परतिसत है 95 बटा डिड़सों गुन्ना में 100 तो 50 ती आई डिड़सों 50 दूना 100 तो जी ये 3 से कटेगा आपका तो 3 से काटी इसको इससे मल्टिपलाई कर लेते हैं उसके बाद अपरोक्स अंदाजा लगा लेंगे तो 9 दूना 188 एक्सों असी और 10 एक्सों नव्बे एक्सों नव्बे बटा 3 तो जी 3 से के अठारा 10 तीन ती आई 9 तीन ती आई 9 तीन ती आई 9 ये चलते रहेगा मतलब 64 परसेंट माक्स उसको नियूनतम लाना होगा तब जाके वो पास हो पाएगा देखिए कहता है सवाल यदि AQ पलस BQ बरावर 625 दिया है A स्कॉर मैनस B स्कॉर बरावर 25 एठीक है और A पलस B का वेलू 5 दिया ठीक है तो A स्कॉर पलस AB पलस B स्कॉर का वेलू क्या है ट्रीकी कोशन है अगर आप यहाँ A सोचेंगे यह बात अब सोचेंगे कि अगर A स्कॉर मैनस B स्कॉर का वेलू 25 दिया है और A पलस B का वेलू 5 दिया है तो हम यहाँ से A मैनस B का वेलू असानी से निकाल लेंगे क्योंकि A स्कॉर मैनस B स्कॉर बरावर होता है A पलस B इंटू A मैनस B और a plus b का value दिये है 5 तो a minus b का value हो जागा 25 बटा 5 मतलब 5 तो आपके सामने ये आ जाएगा result कि a plus b बराबर भी 5 है और भाईया a minus b का value भी 5 आ जाएगा और अब फिर हम इसको करेंगे solve और यहां से a का a plus b का value भी 5 है a minus b का value भी 5 है तो भाईया क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा तो आप यहां से फस जाएगे मामला ये है ही नहीं मामला है सीधा का सीधा formula वाला कैसे समझेगा इस बात को समझेगा a q plus b q का value दिया है क्या आपको ये चीज मालूम है कि sir a q plus b q बराबर होता है a minus b into होता है a square plus b square plus a b क्या आपको ये चीज मालूम है और जैसे हैं ये चीज आपको मालूम होगा सवाल आपका हवा हो जाएगा देखिए a q plus b q का value कितना दिया है 625 बराबर a minus b का value चाहिए a plus b का value दिया है आई तो a minus b का value यहां से निकाल लेंगे a q minus b q a square minus b square बराबर क्या होता है a plus b into a minus b तो a plus b का value पास दिया है तो a minus b का value क्या होगा 25 बराब पास मतलब 5 तो a minus b का value क्या हो जागा 5 into ये चीज तो हमसे पूछा है ना भै ये चीज तो हमसे पूछा है दियान से देखिए यही चीज तो हमसे पूछा हैं, तो आपको करना कुछ नहीं था, 625 को 5 से भागा देंगे, तो 125 बार में उल जाएगा, और 125 इस सवाल का क्या हो जाएगा, सिधा आंसर हो जाएगा, तो यह सब चीज आपके दिमाग में घुमते रहना चाहिए, situation देख के यह समझ जाना चाहि 15 डिगरी अपोन कॉस 75 डिगरी पलस कॉस 55 डिगरी अपोन साइन 25 डिगरी बराबर, रूट 3 10 थिटा है, तो थिटा का मान ग्याद करिए, कुम्पलिमेंटरी एंगल का सवाल है, जहां आपको एंगल का सम 90 डिगरी दिखेगा, वेल्यू 1 कर देना है, ठीक है, तो अगर हम ध्यान से देखते हैं, तो यह कुछ और नहीं, साइन असक्वार धिटा पलस कॉस असक्वार धिटा वाला केस है, और धिटा के जगा पर 50 डिगरी, 50 डिगरी है, ठीक है, तो या, अब हम इस धिटा का बात नहीं कर रहे है, मिरे दोस्त, हम वो फोर्मूला वाला का बात कर तो sin square theta plus cos square theta क्या 1 होता है मतलब ये पूरा equation क्या देगा 1 देगा plus sin 15 degree बट्टा cos 75 degree इनको हम complementary angle से या तो sin में या तो cos में change कर सकते हैं तो उपर नीचे same हो जाएगा और 75 15 का value 90 मतलब ये भी 1 देगा cos 65 बट्टा sin 25 65 और 25 90 मतलब ये भी 1 देगा बराबर कितना है root 3 10 theta है इधर कितना आया 3 root 3 को इधर ले आते हैं तो ये क्या बन जाएगा 3 by root 3 equal to 10 theta 3 by root 3 को हम क्या लिख सकते हैं sir root 3 इसमें उपर नीचे root 3 से rationalize कर दीजिए multiply कर दीजिए तो 3 by root 3 मतलब क्या root 3 और 10 theta बराबर root 3 दिया है तो theta कभेलू क्या रहा होगा sir 60 degree रहा होगा theta कभेलू क्या रहा होगा 60 degree रहा होगा मतलब theta मेरा क्या होगा 60 degree हमारा सिधा आनसर हो जाएगा ठीक देखिए कहता है सवाल कि हरीस का मासिक बेतन 45,000 रुपिया है उसमें से 1 बटा 3 भाग सिच्छा पर 2 बटा 6 भाग भोजन पर तथा सेसरासी की बचट करता है हरीस की वारसिक बचट कितनी है ध्यान दीजिएगा वेतन का हिसाब दिया है मंतली और सेविंग का हिसाब उस दिया है यरली तो इस बात पर ध्यान देना है अपको ठीक है तो सबसे पहले इसका हिसाब किताब लगा लेते हैं कि यह हर महिना कितना बचट करता है और एक महिना में जितना बचट होगा उसको 12 से मल्टीपलाई कर देंगे तो एक साल का सेविंग निकल के आ जाएगा और वही हमारा क्या होगा उत्तर होगा तो देखिए एक बटा तीन भाग सिक्छा पर और दो बटा छे भाग भोजन पर और जो सेच बसता है उसको वो बचा लेता है तो तीन और छे का LCM 12 तो भहिया माल लिजिए उसका वेतन 12 यूनिट है ठीक है 12 यूनिट है अब 12 यूनिट में से एक बटा तीन भाग खर्च करता है सिच्छा पर तो बटा का एक बटा तीन भाग केतना चार रूपया खर्च हो गया सिच्छा पर दो बटा छे भाग खर्च करता है भोजन पर तो 12 का 2 बटा 6 भाग 6 दूना 12 दूना 4 ये भाग खर्च हो गया उसका भोजन पर तो 12 में से 4-4-8 खर्चा हो गया इसका 4 ही तो सेविंग है यही 4 यूनिट इसका क्या है सेविंग है ठीक है अब यहीं ती समझ गया तो भाईया इस 12 यूनिट का भेलू सवाल में कितना दिया है तो सर 12 यूनिट का भेलू दिया है 45,000 रुपिया ठीक है एक यूनिट का भेलू कितना होगा तो 12 से काटेंगे तो 12 तिया 36, 9, 90, 12, 84, 12, 25, 7, 3,500 तो एक यूनिट का भेलू 3,500 है और वो 4 यूनिट बचाता है multiplied by 4 अगर 35,000 के 4 यूनिट से multiply कर देंगे तो ये इसका monthly saving आ जाएगा तो सर ये कितना आ जाएगा तो 37,50 को हमना 35,000 माल लेते हैं 35,000 दूना 75 और फिर दो गुना 1,500, 1,500, 1,500, 1,500 पे 2,0 मतलब 15,000 रुपिया महिना उसका क्या है बचत है महिना का बचत कितना 15,000 अगर महिना का बचत 15,000 है तो साल का बचत कितना 12 से multiply कर दीजिए 15 गुने 12, 180, 180 पे 3,0 एक लाक असी हजार रुपिया उसका सालाना बचत है saving है क्या है 35 में है 7 और 5 ठीक है एक 5 है ठीक है और 12, 14, 16 और 84 में 2 भी है इसका मतलब 5 दूना 10 कहने का मतलब यह है कि LCM जो भी होगा उसके unit digit पे 1,0 तो पक्का है ठीक है तो अगर हम 35 को हटा दे तो भी अब 12, 14, 16 और 84 का LCM कितना तो सर्ट 84 दूना 168 168 को 10 से multiply कर दिजिए 1680 तो सर इनका LCM कितना आया गुरुदेव 1680 आया 1680 आया यह इनका LCM आया तो 1680 और 1680 का जितना multiple होगा सारा का सारा 12, 14, 16, 35, 84 का LCM होगा बोलो हां कि ना हम आपको simple सा बात बोले है कि 2 और 4 का LCM कितना तो आप कहेंगे सर 2 और 4 का LCM 4 हम कहेंगे 8 भी होगा सुला भी होगा 12 भी होगा 2 और 4 का LCM है गिने 2 और 4 का LCM 4 और 4 का table पढ़ते जाएए जहां तक जाएए आप वहां तक पहुँच नहीं सकते अनंत तक सब का सब 2 और 4 का LCM होगा बात समझेगा इसी तरीका से 12, 14, 35, 84 समझेगा द्यान से 12, 14, 35, 84 का LCM कितना सुला सुला सु सकते हैं तो हमें ना 8,800 के बीच जाना है देखिए आपके पास होना चाहिए दिमाग ठीक है तो 1680 है अगर इसको 5 से मल्टीपला कर देते हैं तो 1685 ठीक है और 885 चालिस चार सु चौरासी सु तो जी चौरासी सु भी तो इनका LCM होगा भोलेंगे हां सर होगा अब चौरास वो नंबर है वो नंबर है वो नंबर नहीं है चौरासी सु एलसी म है अब कहता है कि जब इस नंबर में भाग देते हैं न भाई तो 16 बसता है अभी हमारा एक्स नहीं है यह हम चौरासी सु मेरा LCM है अब कहते हैं कि इस नंबर में भागदेने पर 12, 14, 16, 35 और 84 से भाग देंगे न तो 6, 4, 6, 8, 27 और 3 Sonic बचेगा देखे, जब 12 से भाग देंगे तो 6, 4 बचेगा 12 और 4 का अंतर 8 जब 14 से भाग देंगे तो 6, 6 बचेगा 14 और 6 का अंतर 8 सुल्ला से भाग देंगे तो सेश 8 बचेगा सुल्ला और आठ का अंतर 8 35 से भाग देंगे तो सेश 27 बचेगा अंतर 8 84 से भाग देंगे तो सेश 76 बचेगा अंतर 8 तो भाईया इसमें आप 8 घटा दीजिए तो आप कहेंगे सर 8392 वो संखिया है कुन संखिया X है 8392 वो संखिया है और बोला है कि आपना X में दहाई का अंक तो सरी इसमें दहाई का अंक होने 9 और 9 आपका उत्तर इस तरीका से आपको बनाना है अब चाहा तो डिटेल में भी जा सकते हैं लेकिन टाइम टेकिंग होगा LCMHC आपका सवाल होता है ठीक है देखिये इस सवाल को देखिये कहता है कि एक सम बृतिय संकु के अधार का छेदरफल 425 cm2 है ठीक है और इसकी उचाई 15 cm है संकु का वकर परिस्टिये छेदरफल कर्व सर्फेस एरिया टोटल सर्फेस एरिया आपसे नहीं पूचा है आपसे कर्व सर्फेस एरिया पूचा है मतलब नीचे का सर्फेस नीचे का एरिया छोड़ के क्या होगा देखिये संकु कैसा दीखता है बड़े टोपी देखे है न ये हमारा क्या है मेरे दोस्त ये हमारा एक संकु है तो संकु का जो अधार है अधार ये कैसा है वृताकार है अधार का चित्रफल कितना दिया है 400 pi 400 pi सिंटीमीटर और वर्ग और इसका अधार हमारा कैसा है वृताकार है वृत का चित्रफल क्या होता है pi r square pi r square मतलब pi r square profiles का वेलू कितना दिया है 400 part टो मेरे भाई पाई से पाई फेलू 400 AKT डार कितनरा बीस हो जाएगा और बराबर वीस मतलब संकु कि ये मेरा हाइट है और ये मेरा अब पूछता है कि इसका कर्व सर्फेस एरिया कितना होगा मतलग नीचे जो इसका आधार है ना उसका एरिया छोड़के जो ऊपर ऐसे गोल वाला भाग बचा ना तिर्चा गोल वाला टोपी का भाग उसका एरिया आप से पुछा है तो कर्व सर्फेस एरिया का फूर्मूला होता है C, S, A बराबर याद रखियेगा पाई R, L अब R तो आपको दीख रहा है L क्या है तो L यह जो तिर्छा उचाई है ना वह सलांट हाइट यह होता है L तो यह सलांट हाइट कहीं से निकलता है मेरे भाई यह यह आपका उचाई है यह आपका रेडियस है जरा इस तिर भूज नहीं है तो जि है बिलकुल आपका उचाई दिया हुआ है और अधार दिया हुआ है तो हम कर्ण नहीं निकाल सकते हैं असानी से निकाल सकते हैं यह 20 है यह आपका 15 है यह 20 है लगा दिजिए पैथा गोर्ष थियोरम 15 का स्कॉयर पलस 20 का स्कॉयर तोसो पच्च और 400-625, 625 मतलब इसका slant height कितना, 25, या आपको ये चीज मालूम है, triplet, कि अगर समकोन तिर्भूज में, समकोन बनाने वाला दो भूजा 15 और 20 है, तो इसका कर्ण कितना होगा, 25, क्योंकि 15, 20, 25 हमारा triplet है, Pythagorean triplet है, जो Pythagoras theorem को follow करता है, तो भाईया, पाई सब में छोड दिया है, Py को छोड़ दीजिएगा, Py, गुना, R, R मेरा कितना है, 15, गुना, L कितना है, 25, अच्छा, R मेरा 20 है, Sorry, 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 R मेरा 20 है, गुना, L, L मेरा कितना है, 25 है, ठीक है, तो भाई, 25 दूना, 50, 500, पाई, सेंटी मीटर स्कॉाइर, क्या हो जाएगा, इसका, CSA होगा, कर्व सर्फिस एडिया होगा? बोलो जय जारखंड, जोहार जारखंड, 500 πाई क्या हो जागा? कर्व बेस्थ एलिया, एकदम असान नहीं है, मतलब एकदम से आसान नहीं है, आपको इसमें घुसना होगा, देख रहे, तो formula आपको याद रखना होगा, आपको ये चीज मालूम होना चाहिए कि slant height कैसे निकलते हैं, slant height कैसे निकलते हैं, क्या आप Pythagoras theorem लगाएंगे, या आप Pythagorean triplet से काम करनेंगे, तो Pythagorean triplet याद होना बहुत जरूब, इस सवाल को देखे, साइध आप इस सवाल को देखे डर जाएंगे, क्योंकि digit बड़ा-बड़ा है, उपर से power में भी 26 और minus 26 है, तो कहेंगे सर यह है क्या, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल असान है, algebra बहुत असान होता है, अगर अब ध्यान के समझें तो, कहता है कि यदि x का power 25 पलस x का power minus 26, भाई देशी वासा बोल रहे हैं, हसना मत, ठीक है, तो x का power है 22.5 पलस x का power है minus 22.5 पलस 2 बराबर 54 है, तो कहता है कि x का power 7.5 पलस 5001 पलस x का power minus 7.5 पलस 499 का मान क्या होगा, आप गौर से देखिए, तो एक का power है 7.5 और एक बार power है 22.5, क्या 7.5 का 3 times नहीं है, तो कहेंगे sir है, साड़े साथ का 3 गुना, साड़े बाईस, साड़े साथ का 3 गुना, साड़े बाईस, इसका मतलब क्या है, ये कुछ ना कुछ हिंट दे रहा है, तो जो हिंट दे रहा है उसी को मान लेते है, आप एक बात बताईए, द्यान से समझेगा, कि अगर हम x का power 7.5 बरावर y मान लें, कोई दिकत, कोई दिकत नहीं, और फिर दोनु तरफ क्यूब कर दे, मतलब x का power 7.5 का whole q equal to y q, तो ये क्या हो जाएगा, साड़े साथ का 3 गुना, 22.5 बरावर y q हो जाएगा, बूल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, मतलब ये x का power 25 मतलब y q है, और x का power साड़े बाद, किसी भी number के उपर power अगर माइनस में, जिसे के x का power माइनस 2, मतलब ये क्या होता है, 1 by x इसको है, ठीक है, घातान का और करनी, अभी हम लोग arithmetic में पढ़ेंगे, आज, कल में, तो ये चीज आपका clear हो जाएगा, मतलब ये कुछ और नहीं है, इसको हम लिख सकते है, 1 by y q, 1 by y q, तो अगर x का power साड़े, 22 बराबर y q है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, जरा ध्यान से देखो, तो ये हो जाएगा, y q, पलस 1 by y q हो जाएगा, और पलस 2 को उधर ले जाते है, तो बराबर क्या हो जाएगा, बावन हो जाएगा, अगर y q पलस 1 by y q का value 52 दिया है, तो 1 q पलस 2 q वाला formula लगा दो, तो भाईया y plus 1 by y का भेलू कितना हो जाएगा कितना हो जाएगा पोलेंगे सर 4 हो जाएगा लगा देना formula y q plus 1 by y q या y plus 1 by y का whole q भी कर देना दोनों साइगा तो y plus 1 by y q equal to y plus 1 by y q minus 3 सीधा आपको बता देते हैं कि a q plus b q बराबर होता है a plus b का whole q minus 3ab into a plus b वही formula लगा देना y plus 1 by y का भेलू क्या जाएगा 4 आजाएगा अब अब जड़ा ध्यान से देखिए x का power 7.5 को हम क्या माने है y यहाँ पे क्या है x का power 7.5 plus 5001 plus x का power minus 7.5 plus 4999 तो भै अगर हम 5000 में 4999 को घटाना है sorry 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 यहाँ पे घटाना है यहाँ पे minus यहाँ पे minus का sign है ठीक है अगर हम 5001 में 4999 को घटाएगा तो कि इतना 2 मिलेगा और इसको हम क्या लिखेंगे x का power 7.5 को y plus x का power minus 7.5 मतलब 1 by y और पलस में 2 आजएगा 50001 में 4999 को घटाएगे तो 2 मिलेगा और y plus 1 by y का value कितना 4 और 2 बराबर कितना 6 आपका इस सवाल का क्या आगिया आंसर मिला अलजेबरा का best question है यह जो आपको समझ में आना चाहिए इस टाप पे ना हुद डिफरेंट डिफरेंट टाप का सवाल बनने लगा है समझ में आएगा तो बनेगा नहीं आखरी के दो सवाल simplification का सवाल है नहीं इस बार आखरी में HCF का सवाल है तो 4 बटा 5, 6 बटा 8 और 8 बटा 25 का HCF कौन सा होगा इसका आंसर आप कमेंट करिए इस सवाल को हम बताते हैं कहता है कि यदि ए एक प्राकृतिक संखिया है तो 7A square plus 7A हमेशा किस से विवाजित होगा 7 और 14 से 7 से 14 से या 21 से हमेशा किस से विवाजित होगा तो A के बारे में क्या बोल है मेरे दोस्त की A जो है वो हमारा natural number है तो natural number कोई भी रख दीजे यहां तक जा सकते हैं सब तो natural होगी अब ठीक है तो अब कोई एक जगा पर कोई भी natural number को रखिएगा तो इन चारों उप्सन में से किस से हमेशा विवाजित होगा always हमेशा किस से विवाजित होगा किसी और से होगा होगा वो बात लग है लेकिन इन चारों उप्सन में से कोई एक उप्सन ऐसा है जिससे वो number हमेशा विवाजित होगा तो भाईया मेरे यह हमारा क्या है? natural number है तो 7a square plus 7a तो अगर हम माल लेते हैं कि a का value 1 लेते हैं a का value 1 लेते हैं तो a का value 1 लिए तो यहां क्या होगी है? 7 गुना 1 square 1 मतलब 7 plus 7 14 हो गया तो भाईये 14 किसे जा रहा है? 7 से भी जा रहा है 14 से भी जा रहा है मतलब यह दोनों और यह 7 और 14 एक option में भी है तो भाईया अभी तक 7 और 14 से जा रहा है आगे देखते हैं आपका 7 और 14 हो गया क्योंकि A हमारा क्या है? सबसे छोटा natural number पहला क्या? 1 है तो हम जैसे ही A के जगा पर 1 रहा है तो 7 और 14 दोनों से जा रहा है 14 साथ का भी टेवल में है और खुद के भी टेवल में है अगर हम A के जगा पर 2 रख देते हैं तो भाईया A square 2 का square 4 तो साथ चोगे 28 और 4 दोना 8 28 और 8 28 और 14 28 और 14 कितना? 42 तो अब की बार कितना आया? 42 आया 42 एक्किस से भी जा रहा है देखी 21 से भी जा रहा है 14 से भी जा रहा है 7 से भी जा रहा है वतलब हम आपको क्या बोले? कि 7A square plus 7A यह हमारा natural number है इस format में आप कोई भी number को put कर दीजिएगा तो 7 और 14 से पक्का है कि इन दोनों number से हमेशा जाएगा जैसे कि हम जैसे ही दो रखें तो हमारा क्या है? 42 7 से भी जा रहा है 14 से भी जा रहा है लेकिन 21 से भी जा रहा है तो हमेशा किस से जाएगा? 7 और 14 से बाखी बाद किसी third number से भी जा सकता है लेकिन 7 और 14 से always कटेगा अब इस आखरी जो हमारा सवाल है कि HCF वो 4 by 5 6 by 8 और 8 by 25 का HCF इसका महत्तम समापरत क्या होगा? आप इसका answer मेरे दोस्त कमेंट करिए इसका answer कमेंट करिए और एक चीज़ याद रखे जितना पसीना हम बहा रहे है न अगर आप लोग बहा लेंगे न तो selection निस्चित है ठीक है? एक बार पसीना बहारा एक बार मेहनत का लगा लो अपने अंदर मेहनत का लग जाएगा न तो success बहुत दूर नहीं है success कुछ भी नहीं है आप अपने अंदर मेहनत का लगाए हम आपको भासन नहीं जाड रहे है ठीक है? भासन जाणना काम नहीं मेरा हम आपको बस समझा रहे है मानना ना मानना आपकी मर्जी है मेरा काम है इमंदारी से मेहनत करना जो कि हम और अभिसेकसर तरीके से कर रहे हैं आप लोग के लिए ठीक है तो ये था आज का practice वाला station 17 ठीक है तो आप एक-एक सवाल को देखिए शुरू से लेकर आखरी तक और वीडियो को share मारे चैनल को subscribe कर देजिए और जो भी core source आपको खरीदना है सबका link description में दिया हुआ है अब वहाँ से देख सकते हैं ठीक है मिलते हैं फिर तब तक के लिए